नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। हम आज बात करेंगे नागरिकता संशोधन विधेयक यानी सिटीजन अमेंडमेंट बिल यानी CAB CAB, जो सोमवार देर रात लोकसभा में पास हो गया। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं न्यूज़ क्लिक के एडिटर इन चीफ प्रबीर पुरकायस्थ जी। प्रबीर जी, आपका स्वागत है। सिटीजन अमेंडमेंट बिल यानी CAB CAB लोकसभा में पास हो गया। करीब सात घंटे इस पर बहस हुई और इसके पक्ष में 311 और विपक्ष में 80 वोट पड़े। क्या है इसका मतलब, इसका पक्ष और विपक्ष, इसके फायदे और इससे डर या नुकसान, इसे किस तरह देखते हैं?
देखिए, पहली बात तो देखें कि इस लोकसभा में जो बहस हुआ और जो बिल पास हुआ, <clears throat> rajya sabha में भी मुमकिन है जिस तरह से राजनीतिक कुछ दलों का रवैया है तो उस पर लगता है कि शायद bjp इसको भी rajya sabha में पास करा ली जाएगी। और यह भी है जो तेवर amit shah का देखने को मिला, वो लगा है, लगता था कि वो धमकी दे रहे थे। किसको धमकी दे रहे थे ये सवाल है, क्योंकि विपक्ष को तो धमकी हर रोज देते हैं, ठीक है ना, कैमरा को धमकी तो हर रोज देते हैं, पर इस वक्त जो है उनके धमकी लग रहा था कि निशाने पे और भी कोई है और या तो कुछ कौम इस निशाने के सामने है। तो इससे CAB की जब अब बात करेंगे तो CAB की इस पक्ष से समझना पड़ेगा, ये सिर्फ एक सिटीजन्स अमेंडमेंट बिल या एक्ट की, सिटीजन्स एक्ट की, सिटीजनशिप एक्ट की बात नहीं है, इसका एक, एक ढांचा तैयार की जा रही है और इस ढांचा में सिटीजन्स अमेंडमेंट बिल एक अंश है, दूसरा है जो एनआरसी और एनपीआर, जो कौन देश के नागरिक है उसको हम नथिबद्ध करेंगे, उसकी जो परियोजना हो रही है इसको भी साथ मिला के देखना पड़ेगा। क्योंकि ये बात है कि हम एक पहले एक सिटीजन्स की लिस्ट बनाएंगे, ये सिटीजन्स का जब लिस्ट बनाएंगे तो वोटर आईडी से लेकर आपकी जो जो आज की तारीख पर पत्र हैं जिससे आप साबित कर सकते हैं आप सिटीजन सिटीजन है, इसको मानी नहीं जाएगी। इससे देखी जाएगी कि अब इकहत्तर में आप या थे या नहीं, अब आपका जन्म नहीं हुआ था तो आपका माँ बाप यहाँ थे या नहीं। तो मतलब सिटीजनशिप की जो आ, क्या कहते हैं एविडेंस है उसको फिर से दोबारा जांच की जाएगी। तो इसलिए जितने आपके पास कागजात है वो काफ़ी नहीं होगा। वो आसाम में हमने एनआरसी की प्रोसेस के जरिए देखा। और इससे ये भी बात आ, आके निकलती है कि आमतौर किसके पास कागजात नहीं होते, जो गरीब है। तो गरीब तबके को अगर आप इस तरह से रजिस्टर में डालना चाहते तो हकीकत है कि उसमें ज़्यादा संख्यक लोग जो गरीब है वो ऐसे कागजात प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। तो मुसलमान को टारगेट जो करना चाहते हैं एनआरसी के तहत, तो उससे बहुत सारे ऐसे लोग भी आ जाएंगे जिनके पास कागजात नहीं होगा दिखाने के लिए वो कहाँ थे, उनके माँ बाप कहाँ थे इकहत्तर में। तो ये सब देखते हुए उन्होंने अब सिटीजन्स अमेंडमेंट बिल कर रहे हैं कि अगर आप, जैसे आसाम में हुआ, ये आपके साथ होता है, अब मुसलमान नहीं हो फिर भी आपके पास कागजात नहीं है, तो आपको यहाँ पर असाइलम दी जाएगी। 2014 तक आपको असाइलम मिलेगा।
ये जो एनआरसी से असम में और तमाम जगह किया गया, असम में जो गड़बड़ हुई एनआरसी से कि कहा गया कि बड़ी संख्या में हिंदू बाहर हुए, उसे उससे उसके समझौते के तहत ये CAB लाया गया कि हम इसमें अंदर ले लेंगे और फिर एनआरसी लाएंगे। ये एनआरसी, CAB, एनआरसी।
एनआरसी जो एनआरसी से जो लोग नागरिक का करार नहीं दिए जाएंगे उसमें हिंदू भी होंगे, मुसलमान भी होंगे, यही दो मुख्य काम होंगे, कौम होंगे।
जी जी बेशक
तो इनमें से जो हिंदू होंगे वो असाइलम सीकर के रूप में हमको सिटीजनशिप उनको दे देंगे, तो दे देंगे।
उन्हें आश्वासन दे दिया हमने। जी
पर सवाल है कि पहले आपको कहना पड़ेगा आप बाहर से आए हैं, आप रिफ्यूजी हो, आप असाइलम सीक कर रहे हो। ये आप नहीं कह सकते कि मैं हिंदुस्तान में पहले से हूँ, मेरे पास कागजात जो है इकहत्तर पहले का नहीं है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कारणवश इकहत्तर के पहले का कागजात किसने रखा। अगर मुझे पूछा जाए इकहत्तर के पहले हिंदुस्तान में आप थे या नहीं, उसके कागजात दिखाइए, तो क्या किसी के लिए आसान है?
जी जी जी
तो ये जो रेट्रोस्पेक्टिवली ये सब किया जा रहा है, सिटीजन को साबित करना है मैं सिटीजन हूं, जबकि स्टेट का जरूर काम ये है कि आपको ये साबित करना आप सिटीजन नहीं है।
हूँ नहीं।
इसमें onus of responsibility of proving your a citizen, आप सिटीजन हैं, इसको साबित करने के दायित्व जो है आप पर दी जा रही है। जो सरकार के पास कोई दायित्व नहीं है, सिर्फ ये कहना नहीं आपके कागजात ठीक है या नहीं है। तो ये एक रिवर्सल ऑफ प्रूफ यहाँ हो रहा है, ये भी समझिए। ये सिटीजन्स अमेंडमेंट बिल, बिल और एनआरसी को जोड़ के अगर देखें तो ये चीज निकल के आती है।
तो जैसे हमारा ये अमेंडमेंट बिल है यानी संशोधन विधेयक है, तो जो सिटीजनशिप बिल था, जो कानून था हमारे पास, नागरिकता का कानून था, उससे कितना अलग है और इसके क्या डर हैं जो हम देख रहे हैं?
डर तो सीधा सीधा ये है कि एक सेक्शन और भारतवर्ष के नागरिकों की सिटीजनशिप से निकाल देने का ये साजिश है। ये जो कह रहे हैं,
नहीं, वो ये कह रहे हैं, गृह मंत्री खड़े होकर ये कह रहे हैं लोकसभा में कि जो लोग पहले आते थे, जैसे हिंदुस्तान, ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश को लेकर ये है कि जो गैर मुस्लिम है, वो कह रहे हैं जो मुस्लिम भी आते हैं, जो कानून है उसके तहत उन्हें यहाँ की नागरिकता दी जाएगी। तो उससे कितना अलग है और इसमें इन्होंने क्या चीज़ें बढ़ाई और घटाई हैं, उसके बारे में
देखिए, उन्होंने तो ये कहा है कि जो इन तीन मुल्क से आएंगे, इन चार जो है क्रिश्चियन हो, बौद्ध है, इनको दी जाएगी, तो मुसलमान का वहाँ गिनती नहीं है, ठीक है।
जी। बौद्ध हैं, जैन हैं, हिंदू हैं। जी जी जी
तो ये साफ है कि उनको रिफ्यूजी स्टेटस, असाइलम सीकर का स्टेटस नहीं दी जाएगी, सिटीजनशिप दी जाएगी नहीं।
जी
ये amit shah पार्लियामेंट में चाहे कहे, पर उसकी कागजात में तो एक्ट के तहत तो ये नहीं दिखता। तो ये बात अभी ताक पे रखे थोड़ा, इसको पहले देखें, इसका नियत जो बात सवाल है कि क्यों एक कौम को छोड़ दिया आपने, अगर आप सबको बराबरी में ट्रीट करते।
जी। जी
आपने जो दूसरा सवाल किया अभी कि कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से इसका क्या मतलब है, तो पहली बार धर्म के आधार पे आप एक भेद किए, जो आपकी आर्टिकल 14 के तहत सब धर्म की बराबरी स्टेट स्वीकार करता है, उससे अलग हो जाता है ये।
जी। जी।
एक तो ये बात है।
जी।
दूसरी बात, आप रिफ्यूजी कौन बन सकता, असाइलम सीकर कौन बन सकता, उस पर भी आपने तीन देश को शामिल किया।
जी।
असाइलम सीकर कोई भी हो सकता है, किसी भी देश से आ सकता है आपके पास।
जी।
आपने पहली बार कहा कि असाइलम सीकर वही हम मानेंगे, तीन मुल्क से जो आएंगे, दूसरे मुल्क का आपने स्टेटस जो है अभी भी ग्रे में रखा, उसके बारे में आपने कुछ कहा नहीं। पर असाइलम सीकर आपके पास रोहिंग्या हो सकते हैं जो बर्मा से आ रहे हैं, मुसलमान हैं।
पर उन्होंने कह दिया हम रोहिंग्या स्वीकार नहीं करेंगे।
बर्मा, वहां पर बर्मा की गिनती नहीं है।
जी।
तमिल अगर आते हैं, जैसे आपका श्रीलंका में है, वो धर्म के आधार पे नहीं, वो तो आपका रिफ्यूजी असाइलम सीकर हो सकते हैं एथनिसिटी के दायरे पे, भाषा के दायरे पे, तो उसको भी आपने स्वीकार नहीं किया।
हाँ। जी जी।
तमिल हिंदू हो, मुसलमान हो, कोई भी उस इस सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के तहत ये नहीं आते। तो ये एक फर्क आप दूसरी तरह से कर रहे हैं। रिफ्यूजी वही आप, असाइलम सीकर वही आप स्वीकार करेंगे जो धर्म के आधार पे आए हैं या इन तीन मुल्कों से। दूसरी जगहों के जो असाइलम सीकर अगर होंगे, दूसरे धर्म के होंगे या किसी भी भाषा के एथनिसिटी के कारण वहां से निकाले गए होंगे, तो उसके प्रति आपका कोई कोई ऐसा कोई स्कीम या समझ नहीं है। रिफ्यूजी असाइलम सीकर के बारे में आप एड्रेस नहीं कर रहे, आप सिर्फ तीन मुल्कों की जो, जो सवाल आप कर रहे हैं।
जी।
और ये बड़ा साफ है, amit shah ने कहा और bjp के तमाम वक्ताओं ये कह रहे हैं कि a unfinished business of the partition. तो आप पार्टीशन में इसमें वापस ले जा रहे हो। पार्टीशन पाकिस्तान ने कहा था हम मुसलमान मुल्क चाहते, जब उस पर उस जिन्ना की मुस्लिम लीग की यही पुकार थी, और हमारा ये था एक सेकुलर हिंदुस्तान हम चाहते हैं।
जी। जी जी ना। लेकिन गृह मंत्री कह रहे हैं संसद में सरेआम कि ये congress ने धर्म के आधार पर बंटवारा कराया। जब तक हमने पढ़ा है जैसा कि हिंदू महासभा और मुस्लिम लीग यानी जिन्ना और सावरकर का एक ड्रीम प्रोजेक्ट था द्विराष्ट्र सिद्धांत, जो हिंदू और मुसलमान दो अलग अलग। तो संसद में इस तरह से बोलना और इसे फिर वो आप जो कह रहे हैं कि ये जो बंटवारे के समय अधूरा रहेगा काम, उसे पूरा किया जा रहा है, ये कहाँ तक जाएगा?
देखिए, तो amit shah क्या कह रहे हैं उस पर थोड़ा बाद में आते हैं, पर हकीकत जो है कि पार्टीशन की अनफिनिश्ड बिजनेस का मतलब क्या है, इसको ज़रा पार्स करें, इसको ज़रा हम समझने की कोशिश करें।
जी। जी।
ये कहने का मतलब आरएसएस की थी, वीर सावरकर जो वीर कहते हैं, जिन्होंने चिट्ठी लिखने के, माफ़ी मांगने के बावजूद भी वीर है, वीर है, तो उसकी जो उनकी जो समझ थी, हिंदू महासभा की जो समझ थी, आपने जो जिक्र किया, वो यह था कि हमें हिंदू राष्ट्र चाहिए, ठीक है।
जी। माफ़ी मांगी। वीर हैं। हम्म। जी।
जैसे मुस्लिम लीग ने कहा था हमें मुस्लिम राष्ट्र चाहिए, इन्होंने कहा था हिंदू राष्ट्र चाहिए। तो आज जो है ये एनआरसी और अमेंडमेंट, Citizenship Amendment Bill के जरिए अगर वो कह रहे हैं अनफिनिश्ड बिजनेस ऑफ पार्टीशन, तो इसको रिफ्यूजी नहीं है, unfinished of business of partition RSS के मुताबिक गोलवालकर बंच ऑफ थॉट्स है, वी आर नेशनहुड डिफाइंड, तमाम इनके पुस्तक पुस्तिकाएं हैं जिसपे साफ कहते हैं हिंदू राष्ट्र चाहिए।
जी जी। जी, इसी को डिकोड करने के लिए मैं बार बार, क्योंकि गृह मंत्री का जब मैं जिक्र कर रहा हूँ या amit shah का, तो वो यानी सरकार और जो इस समय की हमारी सरकार है उसका मैं जिक्र करके उसे समझने की कोशिश करता हूँ कि उनका क्या पक्ष है और एक दूसरा पक्ष क्या है। तो वो जैसे आपने भी कहा और कल भी ये संसद में बहुत पुरजोर ये बात उठी कि संविधान के अनुच्छेद यानी आर्टिकल 14 का 14 का ये उल्लंघन है, लेकिन सरकार का कहना है कि इसका उल्लंघन नहीं है। तो इसे किस तरह देखते हैं, क्या ये वाकई में धार्मिक भेदभाव करता है?
देखिए, वो तो साफ शब्दों में करता है, तो ये तो बात की अलग है।
जी जी
तो आप धार्मिक भेदभाव क्या कॉन्स्टिट्यूशन में कर सकते हैं? कर सकते हैं अगर उसका कोई रीजनेबल बेसिस हो। रीजनेबल बेसिस हो सकता है कि आपका प्रॉपर्टी लॉज अलग है, आपके पर्सनल लॉज अलग है, तो उस पर भेद भेद नहीं, भाव कर सकते, अलग कर सकते हैं। तो इस पे रीजनेबल बेसिस होना चाहिए। रीजनेबल बेसिस के अलावा आप इसको नहीं कर सकते। और ये एक अनरीजनेबल बेसिस कहा गया है। रिफ्यूजी अगर बाहर से आते हैं, सिर्फ तीन मुल्क का जिक्र है, और अगर आते हैं तो अलग अलग रिलीजन्स को अलग अलग ट्रीट किया जाएगा।
जी।
इस पे कोई रीज़न कहीं भी नहीं दिखाया गया, इसीलिए ये एक अनरीजनेबल डिवीजन आप पैदा कर रहे हैं।
जी।
इसीलिए लोग इसको कह रहे हैं कि ये आर्टिकल 14 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, मैं वकील नहीं हूँ, ना कि वकालत के डिस्कशन हमारे यहाँ पर हम मेरे से होनी चाहिए, पर राजनीतिक रूप पे साफ है कि वो जिन्ना की जो ड्रीम था, ड्रीम प्रोजेक्ट था, उसको amit shah वगैरह पूरा कर रहे हैं।
जी। जी जी। जी जी। जी।
और इसीलिए पाकिस्तान की जो जस्टिफिकेशन है, आज जनसंघ की जो लेगेसी पार्टी थी ओरिजिनली भाजपा, उसकी आज जो है उसको जस्टिफिकेशन दे रहे हैं, ये कह के कि हम भी उसी आधार पे देश बनाना चाहते हैं, चाहे उसको एनआरसी और CAB की ढक्कन के अंदर रखे।
जी जी। जी जी। तो मैं इस पर ये आगे बढ़ूं तो सदन में तो बहुत संख्या बल क्योंकि कम है लोकसभा में तो खास तौर से, तो वहाँ विरोध कमज़ोर रहा, लेकिन सदन के बाहर इसका तीखा विरोध है। पूर्वोत्तर आज बंद है, दिल्ली में संसद मार्ग पर प्रदर्शन भी हुआ है, करीब एक हज़ार वैज्ञानिकों ने साइन किए हैं इसके खिलाफ, वो इसका विरोध किया, इसे वापस लेने की मांग की है, बुद्धिजीवी लेखक। तो जी,
साढ़े छः सौ और कल्चरल बुद्धिजीवी के अलग और एक ये आई है विरोध।
तो क्या सदन के बाहर इसका विरोध से कोई एक बात बन पाएगी?
देखिए, ये एक दिन की बात नहीं है, न कि एक पार्लियामेंट पे कुछ बिल पास कराने की बात बात है, क्योंकि इसकी संघर्ष पिछले सत्तर साल से ज़्यादा ये चल रही है कि भारतवर्ष क्या सेकुलर राष्ट्र रहेगा नहीं रहेगा। कुछ लोगों का कहना है नहीं रहेगा और उसको हम डायरेक्टली नहीं कर कर सकते हैं, तो इधर उधर घुमा फिरा के उसको करेंगे, जैसे N R C C A B और बहुत सारी चीज़ें उसके तहत हो रहा है।
जी।
इसका विरोध भी जनता जब तक इसका नहीं करेगी, और ये विरोध सिर्फ पार्लियामेंट या सुप्रीम कोर्ट पे नहीं, ये विरोध जब तक जन विरोध नहीं बनेगा तब तक ये विरोध जो है इसको पीछे नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये पार्लियामेंट पे तभी इस तरह से आए जब दंगे कराए, बाबरी मस्जिद गिराए, इसके बाद जो पूरा कॉमनल जहर उन्होंने फैलाया, जब तक हम उसकी क्या परिणाम हो रहा है उसको नहीं समझा पाएंगे, आम जनता को इस इस बात को नहीं समझा पाएंगे और ये नहीं समझा पाएंगे ये किया क्यों जा रहा है। नफरत और घृणा की राजनीति इसीलिए, विभाजन की राजनीति इसीलिए किया जा रहा है कि देश की असली जो चीज़ें होनी चाहिए, तरक्की होनी चाहिए, जो नौकरी मिलनी चाहिए, खाना मिलना चाहिए, एजुकेशन मिलना चाहिए, हर चीज़ इसको सौंप दिया जा रहा है बड़े पूंजी को। इसको छिपाने के लिए मुसलमान के खिलाफ हिंदुओं को लड़ाना, ये जो एक भाषा को दूसरे भाषा के खिलाफ लड़ाना, ये सब इस प्रक्रिया प्रक्रिया इसीलिए हो रहा है कि असलियत अब छुपाना चाहते हैं कि ये पूरे देश को पूंजीपति वर्ग के हाथ कर देने के साथ साथ आपके आर्थिक स्थिति लगातार खराब होते जा रहे हैं। और अगर आप कहें पब्लिक सेक्टर को बेच दें, आप कहें कि एजुकेशन को हम बड़े पूंजीपतियों के हाथ कर दें, इसका मत पब्लिक एजुकेशन को सिर्फ अमीरों के लिए कर दें, जिस तरह से आप फी हाइक हो रहा है जेएनयू वगैरह, आईआईटीज़ वगैरह सब जगह पे हो रहा है, तो इसको देखते हुए आम जनता की आक्रोश जो इन चीज़ों पे जानी चाहिए था, इसको और कहीं डाइवर्ट करने के लिए सब हो।
जी जी। जी जी उसे डाइवर्ट। जी भाई एक छोटा सा सवाल और पूछ लूं, बीच में मैं से पूछना था कि पूर्वोत्तर को लगभग बाहर किया है इससे कि असम को हम बाहर रख रहे हैं, मणिपुर को बाहर रख रहे हैं, फिर भी वहाँ बहुत ज़्यादा विरोध है, उत्तर भारत से भी ज़्यादा विरोध है, उसका क्या वजह आप देख रहे हैं?
देखिए, उस पर तो दो वजह है।
जी।
एक तो है वहाँ पर फ्रैक्चर लाइंस और अलग फ्रैक्चर लाइंस है वहाँ पर, क्योंकि पूर्वोत्तर राज्य पहाड़ में घेरे हुए हैं तो उनके बहुत सारे भाषा है, एथनिसिटीज़ बहुत सारे हैं, तो उसमें मेजॉरिटी उनका खतरा हिंदू मुसलमान के सवाल पे नहीं है, ईस्ट बंगाल जो पूर्व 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 समय पर जिसको ईस्ट बंगाल कहते अब बांग्लादेश कहते हैं, उनके यहाँ से लोग आएँगे और आए हैं क्योंकि सबसे बड़ा नॉर्थ ईस्ट में और उसमें सिलेट, चिटागोंग वगैरह नॉर्थ ईस्ट में है।
जी। अब बांग्लादेश है। जी।
तो अगर इन चीज़ों को देखें तो बांग्लादेश पूर्वोत्तर ईस्ट बंगाल से सबसे ज़्यादा लोग यहाँ पर रिफ्यूजी हैं। ये तो पह, पहले से है, बहुत सारे ऐसे हैं जो सैंतालीस से पहले से है, वो सौ साल डेढ़ सौ साल से वहाँ से बंगाली स्पीकर जो है इन इलाकों पे आए हैं। तो ये जो उनकी डेमोग्राफिक थ्रेट है उसके लिए उनकी बहुत पहले से मांग थी कि हमारी डेमोग्राफी डेमोग्राफिक आइडेंटिटी बरकरार रखे। उसके लिए हर वहाँ पर जितने छोटे स्टेट्स भी हैं, छोटे स्टेट्स के अंदर भी अलग अलग रीजन्स हैं, उनकी इस तरह के अलग अलग मांग है। तो यहाँ पर जो एक एकीकरण करना चाहते हिंदू समुदाय वर्सेस मुसलमान, ये जो डिवीज़न है, ये डिवीज़न से और दूसरे फ्रैक्चर लाइंस भी इस वक्त बढ़ रहे हैं।
मुस्लिम समुदाय।
मैंने वही कहा कि धर्म के आधार पे फ्रैक्चर लाइन सिर्फ नहीं है, हमारे देश में भाषा, एथनिसिटी, इनके आधार पे भी फ्रैक्चर लाइंस है।
जी। जी। बिल्कुल।
अगर ये फ्रैक्चर एक लाइन पे आप शुरू करेंगे जो हिंदू मुसलमान के नाम पे करना चाहते हैं, तो दूसरे फ्रैक्चर लाइंस भी इस पे जगेंगे, क्योंकि ये देश तभी यूनाइटेड हो सकता है जब हम कहें कि हर नागरिक जो इस देश में है, इस देश का पूर्ण नागरिक है। इससे अगर आप डिविएट करेंगे, हर जगह पे ये झगड़ा अलग अलग रूप लेगा। तो ये देश को टुकड़े टुकड़े करने की राजनीति है। अगर कोई समझे कि सिर्फ हिंदू मुसलमान पे ही अटक जाएगा ये लड़ाई, ये नहीं है। इसको जो है, इस नफरत की राजनीति और हिंसा की राजनीति और भी सारे फ्रैक्चर लाइंस को वाइडन करेंगे। नॉर्थ ईस्ट उसका एग्जाम्पल है।
तो जैसे प्रबीर ने कहा, दो बातें कही कि ये नफरत की राजनीति इस देश के लिए बहुत गंभीर खतरे ये पैदा करेगी, और दूसरा आपने जो कहा कि जो बड़ी पूंजी को सबको सौंपने की बात है ख़ास तौर से, और सब चीज़ें जो ध्यान है बेरोज़गारी से हटाना है, फीस जो बढ़ रही है उससे, तो उस सबसे हटाने के लिए ये सब नई नई चीज़ें, कुछ चीज़ें आ रही हैं और ये और आगे बढ़ेंगी। तो जैसे साथियों, हम जैसे नोटबंदी में हमने देखा कि हम लाइनों में खड़े हो गए, अब ये एनआरसी असम में आया, वहाँ तमाम लोग लाइनों में खड़े थे, अब CAB आया, अब फिर एनआरसी पूरे देश में आएगा। तो एक लाइन में खड़े होने की प्रक्रिया बहुत ज़्यादा शुरू हो गई इस सरकार के भीतर, और इस लाइन को तोड़ के कुछ चीज़ें नई करनी होंगी। फिलहाल शुक्रिया।